तो इस टॉपिक के अंदर हम अपना सेकंड जो है वो project स्टार्ट करने जा रहे हैं। एक हमने CAD two D then CAD three D three D S Max. तो अब हम क्विकली जो है ज़रा बड़े लेवल पे जाके, क्योंकि पहले हमने एक पाँच मरले का घर जो है वो उसकी डिज़ाइनिंग देखी थी। सो अब हम इस टॉपिक में और इससे आने वाले जो कुछ टॉपिक्स हैं इसके अंदर क्विकली एक वन Kanal House प्लान अगर हमने बनाना हो, जो कि नॉर्मली बड़े लेवल पे बन भी रहे हैं डिफरेंट सिटीज़ के अंदर, उसके अंदर स्पेस भी थोड़ी सी ज़्यादा होती है, तो हमें आइडिया हो जाएगा कि इस इससे देखकर कि हमें, क्योंकि पहले तो हमारे पास बहुत एक लिमिटेड स्पेस थी जिसके अंदर हमने बहुत बमुश्किल जो है वो एक कार पोर्च एडजस्ट की थी, या बाथरूम हमने एक बनाया वो भी जाके रेयर स्पेस में। तो यहाँ क्योंकि हमारे पास स्पेस ज़्यादा होगी, ऑप्शंस अवेलेबल हैं, तो आ, हम डिज़ाइन करेंगे इसमें master bedroom, bedroom simple, kitchen और भी हम चीज़ें देखेंगे। लिविंग रूम भी डेफिनेटली बहुत बड़ा होगा। सेकंड हम जो चीज़ इसमें करेंगे वो ये होगी हमारी कि हम ज़रा क्विक चलेंगे, ट्राई करेंगे कि क्योंकि कमांड्स हम सीख चुके हैं, ऑलरेडी हम वर्क कर चुके हैं, तो हम ज़रा क्विक वे में, ताकि आपकी प्रैक्टिस भी जल्दी हो जाए और हम इसको थोड़े से ही टॉपिक्स के अंदर कंप्लीट कर लें हाउस डिज़ाइन को। सो बढ़ते हैं कैड की तरफ और फॉर्मली स्टार्ट करते हैं। सो ये हमारे पास फ़ाइल का नाम हमने वन Kanal House ही रख दिया है। प्लान भी साथ ऐड कर सकते हैं हम वर्ड, ताकि क्विकली हम, और इस टॉपिक के अंदर क्योंकि हमने एक वेरी क्विकली Location Plan बनाना है और इसके साथ हम आ, एक जो है वो बेसिक लेआउट बना लेंगे, ओपन स्पेसेस जो लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी के हम देख लेंगे स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग, हम उसको भी छोड़ देंगे। सो, हम यहाँ पे जो है वो एक लेयर क्रिएट कर लेते हैं सबसे पहले ताकि हमारा काम आसान हो जाए, और इसका नाम रख लेते हैं हम Location Plan, ताकि जो है वो हमारे लिए आसानी हो जाएगी। इसको हम यहाँ से ऑन कर लेते हैं। कलर जो है वो स्लाइटली हम फ़िलहाल सपोज़ कोई भी कलर यहाँ से रख लेते हैं और हम वर्क स्टार्ट करते हैं। तो Location Plan में ऑलरेडी क्योंकि आप उस लेक्चर में रेफ़र बैक करेंगे तो डिटेल में आपको आइडिया हो जाएगा कि जब हम अपने घर की लोकेशन बतानी हो सराउंडिंग के कॉन्टेक्स्ट में, हम यूनिट्स को क्विकली इंश्योर कर रहे हैं, सेट है तो हम यहाँ से आर्थो ऑन कर लेते हैं। सपोज़ हम यहाँ पे कोई भी लाइन से 200 फीट की जो रोड को रिप्रेजेंट कर रही होगी और जेड एंटर एंटर करके इसको हम नीचे लेके आ जाते हैं, और से ऑफसेट है फोर्टी फीट का, तो ये हम इंश्योर कर लेते हैं। ये it means कि ये फोर्टी फीट वाइड रोड है। और अब हम यहाँ पे इसके दरमियान किसी भी पॉइंट पे हमारा जो प्लॉट जहाँ पे भी मौजूद है डिपेंड्स, तो हम यहाँ पे एक रेक्टेंगल लगा लेते हैं। सपोज़ हम सेंटर से स्टार्ट कर लेते हैं कि यहाँ पे हमारा प्लॉट है फिफ्टी फीट वन कैनाल का, क्योंकि साइज़ हमने ऑलरेडी देखा हुआ है, आप रेफर बैक करके lectures में देख देख भी सकते हैं, फिफ्टी कॉमा नाइन्टी फीट। तो ये हमारे पास जो है।
ये सपोज़ हमारा इस टाइम आप मौजूद है, हमारे प्लॉट बाउंड्री है, ये सामने रोड गुजर रही है। अब इसके सराउंडिंग्स में कोई यहाँ प्लॉट होगा, एक प्लॉट यहाँ पे होगा और एक यहाँ पे भी प्लॉट होगा, इसका अपना प्लॉट नंबर भी कोई ना कोई ज़रूर होगा। So all we need to do is, हम चाहें तो और लेयर्स बना सकते हैं, Location Plan हैच के नाम से जो भी आप चाहें आप इसको uh, आगे जाके क्रिएट कर सकते हैं। तो ये हमारे पास हमारे प्लॉट है, क्योंकि इसके आ, हर साइड पे कोई ना कोई प्लॉट एग्जिस्ट करता होगा। सो हम यहाँ पे जो है वो हैच बाद में कर लेते हैं। हम चाहें तो सेपरेट लेयर्स जिस तरह पहले एक्सप्लेन कर चुके हैं। सो हम यहाँ पे सिंपल जो है विद इन क्लिक कर लेते हैं और आ, इसका प्लॉट नंबर नाइन्टी कर लेते हैं सपोज़। और अगर हमने इसकी हाइट को वेरिएट करना हो या चेंज भी करना हो तो हम जाके टेक्स्ट हाइट को फिक्स भी कर सकते हैं। ऑलरेडी हमने उसको किया भी है और इसको हम मूव करके यहाँ पे भी रख सकते हैं। तो ये हमारे पास प्लॉट नंबर नाइन्टी है। इसी को जो है वो हम C O copy with base point कर लेते हैं और एक हम यहाँ पे रख लेते हैं, एक यहाँ पे रख लेते हैं और एक हम यहाँ पे रख लेते हैं। हम चाहें तो फिर इसको रोटेट भी कर लेंगे। और सपोज़ ये हमारा प्लॉट नंबर जो है से नाइन्टी सिक्स है, ये जो है ये नाइन्टी वन है अगर इस तरफ आ रहे हैं हम, और ये सपोज़ हमारा एटी नाइन है। तो ये हमारा हम बता रहे हैं कि with respect to surrounding plots जो है वो हमारा, और इसको अगर हम चाहें तो आ, हम आर ओ करके रोटेट भी कर सकते हैं और आर्थो हमारा ऑन ही है तो हम किसी भी पॉइंट से पिक करके तो इस तरह इसको रखना है तो भी कर सकते हैं, और इसको भी हम एग्जैक्टली इसी तरह ही जो है वो प्लेस कर सकते हैं। तो हम किसी भी तरह इसको रोटेट कर सकते हैं। इसको हम चाहें तो अगेन हम रोटेट बैक करके और यहाँ पे करके और यहाँ से हम इसको एम एंटर करके मूव कर सकते हैं, और आर्थो अगर हम ऑफ़ कर दें तो इसको हम यहाँ पे, तो ये हम बता रहे हैं कि हमारे प्लॉट नंबर्स क्या हैं। अब हम इसको जो है वो कर लेते हैं एच एंटर और हैच, किसी भी तरह की हैचिंग हम कर सकते हैं। वी कैन इवन चेंज, अगर बाय लेयर करनी है तो भी कर सकते हैं, या बाय कलर करनी है तो भी कर सकते हैं। यहाँ पे स्केल भी हम इसका चेंज कर सकते हैं। पिक पॉइंट्स हम कर लेते हैं दोबारा, और यहाँ पे हम इसको फिफ्टीन करके देख लेते हैं और ओके करते हैं। तो ये भी बहुत ज़्यादा एच ई हैच एडिट की हमने कमांड देखी हुई है, और हम इसको फोर्टी करके देख लेते हैं। फोर्टी में जो है ये, तो ये हमारे पास प्लॉट नंबर नाइन्टी है, इसके सराउंडिंग में प्लॉट ये हैं, और इसी टेक्स्ट को हम सी ओ कर लेते हैं और यहाँ पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे हम जो है वो ये हो गया फोर्टी फीट वाइड रोड। तो ये हम बता रहे हैं कि हमारा सामने वाला जो रोड है दैट इज़ फोर्टी फीट वाइड, और ये हमारे पास क्विकली जो है हमारा एक Location Plan तैयार हो गया। इसको हम साइड पे कर लेते हैं और इसके साथ जो है वो आ, हम वर्क कर लेते हैं Mandatory Open Spaces। अब हमने Location Plan तैयार कर लिया है, सो हम यहाँ पे रेक्टेंगल ड्रा करते हैं और 50 बाय 90। इससे पहले हम एक लेयर क्रिएट कर लेते हैं नए वाली, ताकि हमारे पास इसमें काम हो। और इसमें हम लिख देते हैं कि ये है आपकी बाउंड्री, बाउंड्री लेयर कर दें या इसको हम प्रॉपर्टी लेयर कर दें या कोई भी बाउंड्री, क्योंकि हम इसके अंदर ड्रा करने जा रहे हैं। और ये हम जो है वो यहाँ पे इसको ओके कर लें और इसको करंट लेयर बना लेते हैं हम। और अब हम यहाँ पे रेक्टेंगल ड्रा कर लेते हैं आर ई सी, और इसका जो है वो 50 फीट कॉमा 90 फीट। तो ये हमारे पास ड्रॉ हो चुकी है। हम यहाँ पे आ जाते हैं काम करने। अब हमने एल डी ए के बायलाज 5 मरलाज में भी देखे हैं और अब हम देखने जा रहे हैं कि 1 कनाल में। तो अगर लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी अगेन जहाँ पे भी जब आप काम करने लगेंगे, चाहे आप इवन यू आर वर्किंग जब Freelancing में किसी डिफरेंट कंट्री के लिए, तो वो आपको अपने बायलाज लाजमी भेजते हैं कि जो आपने घर डिज़ाइन करना है उसके वहाँ की रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। तो अब लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी लाहौर और मेनली तकरीबन काफ़ी सारे टी एम एज़ में भी एक कनाल का जब आप घर बनाते हैं तो आपने 7 फीट सामने से जगह छोड़नी है, जिसको हम फ्रंट स्पेस कहते हैं, जैसे आप एंटर हुए हैं। साथ ही आपने जाके बैक साइड से छोड़ देनी है, जिस तरह वन पाँच मरले में हमने 5 छोड़ी थी, और किसी एक साइड से 5 फीट, किसी भी एक साइड से। 5 मरले के केस में आपको याद होगा कि हमने साइड स्पेसेस नहीं छोड़ी थी, फ्रंट और बैक में 5 5 फीट छोड़ा था, बट यहाँ पे थोड़ा सा यही माइनर डिफरेंस है, 7 7 और 5। तो ये अगेन हार्ड एंड फास्ट ये नहीं है कि आपने एग्जैक्टली यही करना है। जहाँ पे आप जब डिज़ाइन करेंगे तो सबसे पहले आप वहाँ के बायला स्टैंडर्ड ज़रूर देखेंगे कि जहाँ आप डिज़ाइन कर रहे हैं। सो, यहाँ पे जो है अब अगर मैं नोट करूँ तो इसका मतलब ये हुआ कि ये वाली दीवार यहाँ पे जगह छोड़नी है, इस तरफ ही जगह छोड़नी है, और जिस तरफ आप छोड़ना चाहें 5 फीट साइड में एक तरफ 5 फीट आपने छोड़नी है, सपोज इस तरफ। इसका मतलब ये हुआ कि फिर आपकी ये नॉन लोड बेयरिंग वॉल्स होंगी, ये वाली, ये वाली और ये वाली, क्योंकि इस तरफ भी जगह छोड़ के यहाँ पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट है, इधर से छोड़ के यहाँ से है, इधर से छोड़ के 5 फीट यहाँ से है। सो जो भी नॉन लोड बेयरिंग वॉल्स होती हैं वो हम रखते हैं 4.5 इंचेस। ऑलरेडी हमने इसको क्लियर भी किया था। तो इससे पहले हमने अगर आप नोट करें तो इसको एक्सप्लोर ज़रूर करना है, एक्स एंटर और ओ ऑफसेट हम दे देते हैं, ओ एंटर तो 4.5 इंचेस। तो हम जो है वो इस तरफ से भी, क्योंकि हमने जगह छोड़नी है, इस तरफ से भी छोड़नी है और इस तरफ से भी छोड़नी है। अब अगर आप नोट करें तो हमने तीन तरफ से जो है वो यहाँ पे दे दिया और यहाँ पे हम कर देते हैं इनको ट्रिम, क्योंकि ये हमारी 4.5 नॉन लोड बेयरिंग वॉल्स हैं। एक तरफ हमारी लोड बेयरिंग होगी, वो कौन सी साइड, जिस साइड पे हम जगह नहीं छोड़ रहे, और ये वाली साइड यहाँ पे हमने डायरेक्ट वॉल कंस्ट्रक्ट करनी है, तो इसको हम कर लेते हैं ओ एंटर और 9 इंचेस। सो इसको हम यहाँ पर लेकर आ जाते हैं। तो ये हमारे पास, और एक और हम काम कर लेते हैं क्विकली, हम इसका फ़िलहाल जो है वो आ, कलर जो है वो ब्लैक ही रख लेते हैं ताकि हमारे लिए आसानी से डिटेक्ट। तो ये हमने 9 इंचेस छोड़ दी जगह, और इसको भी हम कर लेते हैं ट्रिम ताकि हमारे लिए आसानी हो जाए।
और ये हमारे पास ट्रिम हो गया और ये हमारे पास जो है वो पोर्शन ट्रिम हो गया। अब इस ट्रिम छोड़ने के बाद स्टेप वन में हमने क्या किया, सिंपली हमने डिसाइड किया कि हमने यहाँ से सात, सात इस तरफ से, पाँच इस तरफ से और इस तरफ से कुछ भी नहीं होगा। अब हम सेटबैक्स इंश्योर कर लेते हैं, ओ एंटर सेवन फीट, सो यहाँ से सेवन दे देते हैं हम, ये वाली लाइन से सेवन, इसी तरह हमारा आ जाएगा बैक साइड से सेवन और ओ एंटर और फाइव फीट और जो कि हमारा इस साइड से आ जाएगा। तो ये हमारे पास जो है, और अब हम इसको भी कर लेते हैं ट्रिम फ़िलहाल। ये हमारे पास ट्रिम हो गया, ये एरिया ट्रिम हो गया और ये एरिया हमारे पास ट्रिम हो गया। तो अब इस एरिया को ट्रिम करने के बाद ये है हमारा एरिया जहाँ पे हमें कंस्ट्रक्शन अलाउ है, हम कर सकते हैं। अब इसमें से हम कितनी कंस्ट्रक्शन करते हैं ये डेफिनेटली डिपेंड करेगा, क्योंकि अभी हमने कार पोर्च भी यहाँ पे इंश्योर कराना है, जहाँ पे अगर हम चाहें तो यहाँ से उसको कवर्ड कर सकते हैं, चाहें तो अनकवर्ड कर सकते हैं। और अब क्योंकि ये सारी फ़िलहाल इसका तो हमने डिसाइड नहीं किया कि ये हम कहाँ से स्टार्ट करेंगे, लेकिन ये तो लोड बेरिंग ही होगी क्योंकि इसके ऊपर अब कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होने लगी है। तो हम फ़िलहाल इसको भी नाइन इंचेस का कर लेते हैं, इसको भी नाइन का, और अंदर की जानिब देना है, बाहर क्योंकि क्लियर फाइव फीट और ये सेवन फीट स्पेस छोड़नी है। तो ये जो है फ़िलहाल हमने वॉल्स बना लिए हैं। फिर हम डिपेंड करता है कि हो सकता है अब यहाँ पे ये वॉल ज़रूरत ना पड़े हमें आगे जाके, अभी थोड़ी देर बाद हम देखें कि यहाँ कार पोर्च हमने इंश्योर करना है तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर ज़रूरत हो बट इस साइड से डेफिनेटली हमें ज़रूरत पड़ेगी। सो इस तरह जो है हमने जब भी वर्क स्टार्ट करना होगा तो हमने फाइव मरला में भी इस तरह देखा था और वन कैनाल में भी, तो हमने अपने बेसिक जो है वो स्टेप्स क्लियर किए हैं। आने वाले टॉपिक के अंदर हम इसी जो हमारा एरिया जिसके अंदर हमें अलाउ है कंस्ट्रक्शन, हम देखेंगे कि फ़र्दर हम इसके अंदर जो है वो लेआउट और बाकी डिज़ाइन कैसे कंप्लीट करते हैं। सो इस टॉपिक के अंदर हमने जो है वो अपना एक कनाल का हाउस प्लान स्टार्ट किया और हमने सबसे पहले उसके Location Plan पे वर्क किया। Location Plan आपको ऑलरेडी डिफाइन कर चुके हैं बहुत, कि हमारा with respect to surrounding plots road भी उसमें आ जाती है कि हमारा प्लॉट कहाँ जो है वो लाई कर रहा है। इसके बाद सेकंड जो हमारे पास था कि हमने क्विकली देखा Mandatory Open Spaces का, और हमने देखा कि वेरिएट करती हैं। फाइव मरला के कॉन्टेक्स्ट में फाइव और फाइव थी, लेकिन वन कैनाल में जब हम आए हैं तो सेवन सेवन और एक साइड से फाइव भी हमने इंश्योर करना स्टार्ट कर दिया है। क्यों ज़्यादा किया? क्योंकि साइज़ बड़ा है, वो साइज़ इतना छोटा था, अगर उसमें छोड़ते तो शायद हमारे लिए कंस्ट्रक्शन की कोई जगह न बचती। इसका मतलब है कि रूल्स वेरिएट होते रहते हैं अकॉर्डिंग टू प्लाट साइजेस। इसके बाद हमने जब भी स्टेप्स में देखा कि स्टेप वन क्या है कि हमने डिसाइड कर लेना है कि इसमें हमारी घर के अंदर कौन सी वॉल लोड बेरिंग होगी, कौन सी नॉन लोड बेरिंग होगी। तो हमने देखा कि जिस तरफ से जगह छोड़ देनी है हमने वो तो डेफिनेटली नॉन लोड बेरिंग है, उसमें तो लोड आना ही नहीं है। तो अगर जब भी आप देखें कहीं से आप किसी शहर से आपका गुजर हो और आप देखेंगे कि कोई आपको, तो आपको एक बड़े प्लॉट्स में एक प्रॉपर्टी लाइन नज़र आती है जो सेवन फीट नॉर्मली हाइट होती है और सिंगल आपको ब्रिक्स से नज़र आ रही होती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि उस वॉल में तो लोड आना नहीं है, तो वो हम देंगे फोर एंड हाफ।
और फिर हमने डिसाइड किया कि हमारी लोड बेयरिंग वॉल कौन सी। जैसे ही हमने वो डिसाइड कर लिया, वो लगा लिया, उसके अंदर ये वॉल के बाद जो है वो क्लियर स्पेस छोड़नी होती है, ये भी डिसाइड हमने करना होता है। उसके बाद हमने वो ऑफसेट दे दी है कि जी सात आगे से, सात पीछे से, दो पाँच एक साइड से, हमने वो लेफ़्ट साइड इंश्योर कर ली। तो अब हमारे पास एक क्लियर स्पेस बच गई। अब ज़रूरी नहीं कि इस स्पेस के अंदर भी सारी लोड बेयरिंग वॉल्स ही होंगी, नहीं, कुछ नॉन लोड बेयरिंग वॉल्स भी हम रखेंगे, बट डेफिनेटली इसके अंदर मेनली वर्क करेंगे तो लोड बेयरिंग इसके अंदर आती रहेंगी वॉल्स। और अब हमारे पास एक क्लैरिटी के साथ वो एरिया आ चुका है जिसके अंदर हमें हम कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं और इसी के अंदर हम इंश्योर करेंगे सारे कंपोनेंट्स जो हमने देखा था, starting from master bedroom, bedroom, kitchen, living area, stairs, और इसमें हम पेशियो का कॉन्सेप्ट भी आगे जाके देंगे और वो देखेंगे भी सही कि वो किस तरह है। सो, इस तरह करके हम नेक्स्ट टॉपिक में जाए आगे आगे मूव करेंगे तो हम देखेंगे कि कैसे इसको हम प्रोसीड करते हैं।